किसान भाइयों, क्या आप लोग खेती कर रहे हैं और उसमें आपको घाटा हो जा रहा है लगभग हर साल? या आप छोटे किसान हैं, या आप बड़े किसान हैं, या आप मध्यम प्रकार के किसान हैं, या आप लोग कोई नौकरी कर रहे हैं या कोई बिजनेस कर रहे हैं और आप लोग चाहते हैं कि उसके साथ साथ आप लोग खेती भी करें, लेकिन खेती का चुनाव कुछ इस तरीके का हो कि अगर आप लोग करें तो आप लोगों को जो घाटा होने की संभावना होती है ये एकदम ख़त्म हो जानी चाहिए। तो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ये उन कारणों को जानेंगे जिसकी वजह से जो किसान भाई होते हैं उनको घाटा होता है। देखिए, सबसे पहले हम आपको बताते चले कि हम तो खुद खेती भी करते हैं और इसके साथ साथ किसानों के साथ मिलकर के हम काम कर रहे होते हैं। तो जब हम किसानों के साथ मिलकर के काम कर रहे हैं तो ऐसे में हम देखते हैं कि जो किसान होते हैं जिस प्रकार से वो फसलों का चुनाव करते हैं तो वहाँ पर उनका जो चुनाव होता है ये गलत हो जाता है, जो कि मुख्य कारण होता है घाटा होने का। तो यहाँ पर आज की वीडियो में हम सब ये जानेंगे कि वह कौन सी फसलें हैं जिसको हम लगाएं तो हमें घाटा ना हो, और फसलों का जो चुनाव होता है ये आप लोग किस तरीके से कर सकते हैं। देखिए
किसान भाइयों, अब आप Smart Kisan की वीडियो देखने के साथ साथ कृषि से संबंधित ढेरों उपहार जीत सकते हैं, जैसे खाद, बीज, स्प्रेयर, झटका मशीन, टार्च, फंगिसाइड इत्यादि। उपहार प्राप्त करने के लिए आपको करना यह है कि इस वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करके अन्य किसान भाइयों तक पहुंचाएं। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें।
हम एक बात आप लोगों से कहना चाहेंगे कि जो सभी प्रकार की फसलें होती हैं यह सभी किसानों के लिए नहीं होती हैं और ना ही सभी क्षेत्र के लिए होती हैं। जो फसलें होती हैं उन पे जलवायु है, मिट्टी है, पानी है, इसका असर पड़ने के साथ साथ जो आप छोटे किसान हैं, बड़े किसान हैं या मध्यम प्रकार के किसान हैं, तो फसलें भी छोटे किसानों के लिए अलग होनी चाहिए और मध्यम प्रकार के किसानों के लिए अलग होनी चाहिए, बड़े किसानों के लिए अलग होनी चाहिए। और अगर आप लोग नौकरी कर रहे हैं, नौकरी करने के साथ ही साथ आप लोग चाहते हैं कि जो हफ्ते में एक दिन की छुट्टी मिलती है या आप कोई बिजनेस कर रहे हैं उसमें कुछ टाइम आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है और आपके पास खेत भी पड़ा हुआ है या आप लीज पे लेकर के खेती करना चाहते हैं, तो ऐसे में आप लोगों के लिए वह कौन सी फसलें चुननी अच्छी रहेगी कि जो आप अन्य काम करने के साथ साथ खेती भी कर सकें और आपका जो मुनाफा है ये भी पक्का हो सके। तो यहाँ पर जो कारण है उनको हम डिस्कस करेंगे कि क्या कारण है और आप लोगों को किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। नमस्कार, मैं हूं Dev Maurya और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisan यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोग Smart Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को खेती बाड़ी से संबंधित सही सटीक और व्यवहारिक जानकारी मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम आप लोगों को एक चीज़ ये बता देना चाहेंगे कि यहाँ पर जो चीज़ हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये बहुत ही बेसिक पॉइंट है। इस वजह से जो किसान नॉर्मली यूट्यूब पे या कहीं भी इंटरनेट पे वीडियो या आर्टिकल देख लिए, पढ़ लिए और उसके बाद वो खेती करने के लिए चले गए, तो अगर वह सब यह वीडियो देखेंगे तो नीचे कमेंट सेक्शन में वह यही जवाब देंगे कि हम जो यहाँ पर कर रहे हैं बात, ये पूरी तरीके से बकवास है। लेकिन अगर आप पुराने किसान हैं और आप इन समस्याओं से मुकाबला कर चुके हैं तो आप लोग अच्छी तरीके से इसको अपने से रिलेट कर पाएंगे कि जो हम बात कर रहे हैं क्या वास्तव में वो सही है या नहीं। तो देखिए, सबसे पहले हम जो किसानों की कैटेगरी होती है आज के समय के हिसाब से हम बता देना चाहते हैं। एक किसान होते हैं छोटे स्तर के किसान, जो कि छोटे रकबे में खेती करते हैं और उनकी जो इनकम होनी चाहिए ये डेली बेस पे होनी चाहिए, जिससे उनके घर के खर्चे और जो भी कुछ थोड़ी बहुत बचत है ये होती रहे। दूसरे किसान होते हैं मध्यम प्रकार के, इनको जो इनकम होनी चाहिए ये लगभग दो महीने, तीन महीने, छः महीने में हो जाए तो अच्छा है, इनका सब कुछ उस तरीके से चलता रहता है। और वहीं पर जो बड़े किसान होते हैं ये छमाही और वार्षिक भी अगर इनको इनकम आ रही है खेती से तो दिक्कत नहीं होती है। और जो व्यक्ति अभी जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए तो उनकी लाइफ एक तरफ तो सेटल ही है, लेकिन वो चाहते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा भी करें। और खेती लोग दो कारणों से ज़्यादा आते हैं। पहला कारण तो ये है कि देखिए, खेती एक ऐसा क्षेत्रफल है जहाँ पर आप अगर अच्छी मेहनत करते हैं तो बहुत सारे पैसे बना सकते हैं। और सबसे बड़ी जो चीज़ है इसमें सुख और शांति आप लोगों को मानसिक तौर पे मिलती है, क्योंकि जब फसल लहलहाती है, पैदा होती है तो काफ़ी खुशी मिलती है। तो ये जो किसानों की कैटेगरी हो गई है, हम यहाँ पर बंटवारा कर दिए हैं, उस हिसाब से आप लोगों को फसलों का चुनाव करना चाहिए। अब फसलों का चुनाव क्यों करना चाहिए? छोटे किसान को अलग, मध्यम किसान को अलग, बड़े किसान को अलग, या जो नौकरी कर रहे हैं उनको अलग। देखिए, उसका मेन कारण ये है कि मान लीजिए कि आप नौकरी कर रहे हैं, चाहे प्राइवेट सेक्टर में हो या गवर्नमेंट सेक्टर में हो, तो जब आप नौकरी कर रहे होते हैं उस दौरान अगर आप धनिया मूली पालक की खेती कर ले, तो धनिया मूली पालक की अगर आप खेती कर लिए तो ऐसी परिस्थिति में आपको हर रोज़ सुबह चार बजे पाँच बजे उठना पड़ेगा और जो आपकी धनिया मूली पालक है इसको तैयार करना पड़ेगा मार्केट के लिए। लगभग सात से आठ बजे तक आपको मंडी लेकर के जाना होगा, बेच करके आते आते दस बज जाएंगे और फिर आपको खेत के जो कार्य होंगे फिर से करने पड़ेंगे। मतलब आपको पूरा दिन उसी में लगे रहना पड़ता है। तो जो धनिया मूली पालक होती है ये होती है छोटे किसानों के लिए, क्योंकि जो छोटे किसान होते हैं ख़ास तौर पे अगर वह खेती पर ही आश्रित हैं तो ऐसी परिस्थिति में उनके लिए समस्या नहीं होती है, क्योंकि उनका ये रूटीन होता है। लेकिन अगर आप नौकरी कर रहे होते हैं तो आपका रूटीन ये नहीं है। तो क्या होना चाहिए, जैसे अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट धनिया मूली पालक या छोटी-छोटी जो सब्जियां होती हैं इनकी खेती करना आप लोगों के लिए अनुकूल नहीं रहेगा, ये प्रतिकूल हो जाएगा।
तो नौकरी करने वालों के लिए क्या अच्छा हो सकता है या बिजनेस करने वालों के लिए लगभग सेम कैटेगरी हो जाती है। तो देखिए, आप लोगों को कुछ ऐसी फसलें उत्पादित करनी चाहिए जिसका जो एक बार मेंटेनेंस कर देने से, जैसे उसमें जो भी खाद, दवा, पानी वगैरह देना है आप दे दिए, लगभग आपको हफ्ते दस दिन की छुट्टी मिल जाए। ऐसे में जो उसका उत्पादन होता है ये पर डे ना हो करके लगभग आपका तिमाही है, छमाही है, वार्षिक स्तर पे हो, जिससे जो आप जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं वो तो करते ही रहे और इसके साथ साथ जो आपकी खेती है ये भी अच्छी तरीके से चलती रहे। आपकी जो समय है ये बहुत ज़्यादा ना ले और आप जो काम है ये लेबर से आसानी से करवा सकें। क्योंकि अगर आप जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं तो ऐसे में आपके लिए आसान नहीं होता है कि आप ही जो है खेत के सारे काम को कर पाएँ। तो ये हो गए कैटेगरी के हिसाब से। और अब फसलों की भी यहाँ पर कैटेगरी होती है। जैसे हम आप लोगों को बताया कि धनिया, मूली, पालक है, ये जो छोटी-छोटी सब्जियाँ होती हैं, ये सब्जियाँ छोटे किसान लगाएं और जो मध्यम वजनदार सब्जियाँ होती हैं, क्योंकि धनिया, मूली है, पालक है और लहसुन है, ये सब जब हरे रूप में आप बेचने जाते हैं, या मिर्च है या मटर की खेती है, हरी मटर, यहाँ पर जो भी हम चीज़ कर रहे हैं वह ख़ास तौर पे सब्जियों के लिए बात कर रहे हैं जो कि खेत से डायरेक्ट मंडियों में चली जाती हैं। तो अगर आप इनको लगाते हैं तो उनका जो मेंटेनेंस आता है ये ज़्यादा आता है, प्लस उनका जो वजन होता है ये काफ़ी कम होता है। क्योंकि देखिए, अगर आप बैगन की खेती किए हैं और मिर्च की खेती किए हैं, तो जब आप बैगन की खेती कर रहे होते हैं तो एक व्यक्ति एक दिन में लगभग पाँच क्विंटल से लेकर के दस क्विंटल बैगन तोड़ाई करके मंडी के लिए तैयार कर सकता है। लेकिन वहीं पर एक व्यक्ति मिर्च की एक क्विंटल, डेढ़ क्विंटल, दो क्विंटल की हार्वेस्टिंग करने में काफ़ी ज़्यादा समस्याएं आ जाएंगी। तो यही समस्याएं हैं जो कि हम उजागर करना चाहते हैं आप लोगों के सामने। अब जो सब्जियों की कैटेगरी होती है, हम दो कैटेगरी बना के रखे हुए हैं। एक वह सब्जियां जो वजनदार होती हैं, जैसे आपका करेला है, कद्दू है, लौकी है और बैगन है इत्यादि प्रकार की, जो कि आप थोड़ी ही देर में बहुत ज़्यादा हार्वेस्टिंग करके मंडी के लिए तैयारी कर सकते हैं। दूसरी वह सब्जियां जिनकी तोड़ाई हार्वेस्टिंग जो होती है उसको करने में काफ़ी सारा समय लग जाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जब आप मध्यम या बड़े या बिजनेस करने वाले हैं तो ऐसे में आपके पास उतनी समय नहीं होती है, और अगर आप लेबर से काम करवाते हैं तो जो आपका लेबर का खर्च आता है ये काफ़ी ज़्यादा आ जाता है। तो ऐसे में आप लोगों को अवॉइड करना चाहिए। अब जो मध्यम प्रकार के किसान होते हैं ये सबसे परफेक्ट किसान होते हैं। इनको चाहे इनके पास समय भी होती है और जो मेंटेनेंस वगैरह है ये सब आसानी से कर भी सकते हैं। तो जो मध्यम प्रकार के किसान होते हैं यह चाहे सब्जियों की खेती करें वजनदार, या हल्की सब्जियों की खेती करें या बागवानी करें। और वहीं पर जो बड़े किसान होते हैं यहाँ पर इनको एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि अगर हल्की फसलों पे जाते हैं तो इन्हें घाटा होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। हम यहाँ पर ऐसा नहीं कर रहे हैं कि आप लोग करिए ही मत या आप लोगों के लिए बनी ही नहीं हुई है, लेकिन जो एक चीज़ होती है उस पर हम डिस्कस करना चाह रहे हैं। आप बड़े किसान हैं तो आप बैगन की खेती कर लीजिए, आलू की खेती कर लीजिए, प्याज की खेती कर लीजिए। तो ऐसे में आप लोगों के लिए सेफ पॉइंट रहता है कि उसका उत्पादन ज़्यादा होगा, मेंटेनेंस कम होगा, एक बार काम कर देंगे तो लगभग हफ्ते आठ दिन की छुट्टी मिल जाती है ऐसे में। और तब आपके पास, क्योंकि अगर आप बड़े किसान हैं तो आपके पास क्षेत्रफल ज़्यादा होगा, उस हिसाब से मेंटेनेंस करना पड़ेगा, तो जो कार्यभार होता है ये ज़्यादा होता है। और वहीं पर जब अगर आप जॉब या बिजनेस कर रहे होते हैं और ऐसी परिस्थिति में अगर आप कोई ऐसी फसल लगाते हैं जिसका मेंटेनेंस ज़्यादा हो, क्योंकि जो भी सब्जी वाली फसलें होती हैं, हल्की फसलें होती हैं, उनका मेंटेनेंस ज़्यादा होता है, पर डे बेस पे मंडी लेके जाना होता है, पर डे बेस पे उनकी देखरेख करनी होती है। तो जो बड़े किसान हैं या बिजनेस करने वाले किसान हैं या नौकरी करने वाले किसान हैं, ऐसे किसानों को या तो भारी सब्जियों की खेती या तो जो बागवानी होती है इसको करना चाहिए, जैसे केला है, पपीता है, नींबू है इत्यादि प्रकार की। तो ये सब चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ें ये ये आती है कि अगर हम मान लीजिए कि ऐसी फसलें लगाना चाहते हैं जिसमें हम ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, तो जो अनाज वर्गीय फसलें हैं, जैसे अगर आप जॉब कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं, आपके पास टाइम नहीं है, आपके पास खेत पड़ा हुआ है, तो ऐसे में जो अनाज वर्गीय फसलें होती हैं उनके साथ आप लोग जाइए, क्योंकि उनमें ज़्यादा मेंटेनेंस होता नहीं है, समय समय पे काम होता है जो आप कर देते हैं और आसानी से हो जाता है। हालांकि वहाँ पर जब आप अनाज वर्ग में, दाल वर्ग में जाते हैं, तिलहन वर्ग में जाते हैं, तो वहाँ पर जो मुनाफा होता है ये भी थोड़ा सा कम रहता है, रिस्क भी कम रहती है और मेंटेनेंस वगैरह सब कुछ कम होता है। तो यहाँ पर चीज़ें हो गई हैं। अब हम ये चाहते हैं कि आप लोग इन चीज़ों को पॉइंट आउट करें कि अब देखिए आप किस स्तर के किसान हैं। जैसे अगर आप छोटे किसान हैं, आपके पास एक से तीन एकड़ के पास ज़मीनें हैं, या आप मध्यम किसान हैं, आपके पास तीन से लगभग पाँच सात एकड़ के आसपास ज़मीनें हैं, या आप बड़े किसान हैं, आपके पास पाँच एकड़ या उससे ज़्यादा ज़मीनें हैं, या अगर आप जॉब कर रहे हैं तो उसी हिसाब से आप कैटेगराइज कर लीजिए और आपके लिए जो भी सूटेबल हो, जिसकी आप देखरेख आसानी से कर सकें, तो वही फसलें आप लगाएं। और ऐसा नहीं है कि आप कोई फसल नहीं लगा सकते हैं, कोई भी फसल आप लगा सकते हैं, लेकिन जब आप कोई भी फसल लगाएं, आप इंटरनेट पे वीडियो देखें कि अरे ये फसल तो भैया काफ़ी अच्छा मुनाफा दे रही है, चलो इसी को हम लगा देते हैं। अभी आप लगा तो दिए, लेकिन उसका प्लस और माइनस पॉइंट वहाँ पर आपको तो पता चली नहीं कि इसका मेंटेनेंस कितना आता है, कितने दिन पे इसको मंडी लेके जाना होता है, कितने दिन पे इसमें खाद दवाएं पानी लगती है। तो यहीं पर आपको समस्या हो जाती है। अब आप उसको मैनेज कर नहीं पाते हैं तो उत्पादन होता नहीं है, जब उत्पादन नहीं हुआ तो मंडी जाने का कोई सवाल ही नहीं बनता है। तो इस चीज़ पे आप लोग फोकस कीजिए।
इस वजह से ये वीडियो आप लोगों के लिए हम लेकर के आए थे। जब आप कोई भी खेती का विचार बनाते हैं तो सबसे पहली बात आप लोगों को यही ध्यान में रखनी चाहिए कि फसल का चुनाव आपके हिसाब से होना चाहिए, आपकी परिस्थिति के हिसाब से होना चाहिए, जलवायु के हिसाब से। अब हम ये चाहते हैं कि अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो हम आप लोगों को बताएंगे कि जो छोटे किसान हैं यह कौन सी फसलें क्यों लगाएं, जो मध्यम किसान हैं, जो बड़े किसान हैं, जो जॉब करने वाले लोग हैं, जो बिजनेस करने वाले लोग हैं, वह कौन सी फसलें लगाएं और क्यों लगाएं। क्योंकि देखिए अगर हम एक ही वीडियो में कवर करने लगेंगे तो ये सारी चीज़ें काफ़ी लंबी चली जाएंगी और आपको भी काफ़ी ज़्यादा बोरियत होने लगेगी। तो इसको हम आगे नेक्स्ट वीडियो में आप लोग अगर बोलते हैं तो लेकर के आएंगे। बाकी इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखें। आज की इस वीडियो को हम सब यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो में। तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।